एक लाख सैंतीस हजार पूरा करो पूरा करो। सुप्रीम कोर्ट के आदेश का सम्मान करो, सम्मान करो। सुप्रीम कोर्ट के आदेश का सम्मान करो, सम्मान करो। सुप्रीम कोर्ट के आदेश का सम्मान करो, सम्मान करो। क्या चाहिए? बाईस हजार। क्या चाहिए? बाईस हजार।
6900000sikshakBharti के अभ्यर्थी हैं, लगातार 22,000 रिक्त पदों को जोड़ने की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और अब इनके धरने को एक सौ उनतालीस दिन का समय पूरा हो चुका है। लगातार सरकार से गुहार लगा रहे हैं कि इनकी मांगें पूरी कर दी जाएं, लेकिन अभी तक सरकार की ओर से कोई कार्रवाई होती हुई नजर नहीं आ रही है, जिसके कारण ये लोग अब भी यहीं पर बने हुए हैं। कुछ लोगों को हिरासत में भी लिया गया था, कुछ की जमानत हो गई। कितने लोग अभी भी बचे हैं जिनकी जमानत नहीं हो पा रही है?
नौ लोग बचे थे, आज उनकी जमानत होकर आज वो भी रिहा होके आ रहे हैं।
आ रहे हैं जी।
हम्म।
जैसे कि आज Dhanteras है, आप लोग शिक्षक हैं, कभी सोचा था कि Dhanteras के दिन ऐसे धरना देना पड़ेगा? लोग अपनी दिवाली की शुरुआत करते हैं Dhanteras के दिन से।
अब ऐसा तो हमने कभी भी नहीं सोचा था। ये तो हमारे जीवन के अजीब विडम्बना है कि हम त्यौहार भी यहीं पे मना रहे हैं, लेकिन सरकार से हमारी एक ही विनम्रता है कि अब तो इस पुकार को सुन लीजिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर सबसे अत्यधिक चलने वाला ये सबसे बड़ा संघर्ष है जो एक सौ उनतालीस दिन तक ये आंदोलन चला है। अगर सरकार की अब भी समझ में नहीं आएगी तो इससे बड़ी विडम्बना उत्तर प्रदेश सरकार के लिए कुछ नहीं होगी, क्योंकि हम योग्य अभ्यर्थी एक सौ उनतालीस दिन से धरना दे रहे हैं और एट्टी, एट्टी सेवन दिन हो गए पानी की टंकी पे हमारी बहन को बैठे हुए। अब बताइए, कहते हैं कि BJP सरकार कहती है नारी बचाओ, नारी सशक्तिकरण की बड़ी बड़ी दुहाई दे दिया करते हैं। अब देखिए, एक उत्तर प्रदेश की नारी टंकी पर अपना बैठ करके योग्यता का वो दिखा रही है कि साबित किए मैं नहा योग्यता होकर के यहाँ बैठे हुए हैं, पर लेकिन उसके बावजूद भी BJP सरकार जरा सी भी हमारी पुकार नहीं सुन रही है। इसलिए मेरा माननीय YogiAdityanath जी से अभी ये दीपावली का पर्व आने वाला है, तो मैं इसलिए एक विनम्र निवेदन करके ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरीके से दीपक रूपी उजाला होकर के घर में खुशियाँ आती है, इसी प्रकार से हमारे जीवन में खुशियाँ दे दीजिए।
त्योहार का समय है, घर बार छोड़कर आप यहाँ बनी हुई हैं, कैसा लग रहा है कि मतलब त्योहार छोड़कर धरना देना पड़ रहा है?
सर, ये हम लोग कोई मैम कोई खुशी से नहीं दे रहे हैं, ये हमारी मांग है और ये हमारी जायज़ मांग है, ठीक है। हमारे इकसठ भाइयों पे एक दर्जन धाराएँ लगा दी गई हैं। बताइए, ये शिक्षक होने के बाद हम लोग का, हम लोग को इतनी गंभीर, इतनी संगीन धाराएँ लगाई गई, ये कहाँ तक न्याय संगत है। उसके बावजूद भी योगी सरकार का भी पेट नहीं भरा। हम लोग दिवाली भी यहीं रहेंगे और हम बस हाथ जोड़कर उनसे यही कहते हैं कि हम लोग को बाईस हज़ार सीटें जोड़ दी जाए और हम लोग अपने घर दिवाली मनाएं।
क्या कहना चाहेंगे कि दिवाली भी है दो दिनों में, तो क्या यहीं रहना है, धरना ही देता रहना है?
अब जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होती तो हम तो यहाँ पर रहेंगे ही। हमारे सभी त्यौहार बीत ही चुके हैं और इतनी अच्छी इतना अच्छा पर्व जो दीपावली है वो भी हमारा यहीं पे हो रहा है। सरकार को ये सोचना चाहिए कि ये अभ्यर्थी जिस तरीके से अपनी मांग को रख रहे हैं, हर त्यौहार को यहाँ बिता दे रहे हैं, इनका भी घर परिवार है। सरकार तो अपने अपने परिवार में है, जितने भी मंत्री विधायक हैं अपने परिवार में दीपावली मनाएंगे, जितने भी अधिकारी अपने परिवार में दीपावली मनाएंगे। हमारा हमारा दुख, हमारी तकलीफ समझिए। आखिर में हम अगर हम गलत हैं तो आप सीधे मुंह पे, सीधे मंच पे आके कहते क्यों नहीं कि ये बच्चे गलत हैं, ये ये इनकी जो मांग है वो नाजायज़ है। आप कह आप कह कह दीजिए, हम हट जाएं। आप वो भी नहीं कह रहे हैं, ना ही हाँ कह रहे हैं, ना ही ना कह रहे हैं। आप एक बार मंच पे आके या खुले में कुछ कहिए तो कि बात क्या है। आप बात करने से पीछे हट रहे हैं, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं आपकी चोरी दिख रही है, आप आपने चोरी कही की है इस भर्ती में, इसीलिए आप पीछे हट रहे हैं। आप योग्यता का हवाला देकर शिक्षा मित्रों को बाहर किया और आज वही योग्यता पानी की टंकी पर बैठ के धरना दे रही है। कहाँ का न्याय है? राम राज राम राज राम राज चिल्लाते रहते हैं आप, लेकिन योगी जी आपके आपके इस राज में राम राज तो नहीं, रावण राज तो ज़्यादा लग रहा है, जहाँ पे एक लड़की संघर्ष करके पानी की टंकी पर बैठी। आप बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं, लेकिन हमको तो लगता है कि बेटी पढ़ाओ और टंकी पर चढ़ाओ, यही नारा उत्तर प्रदेश का हमको लगता है। यही इस बार तो आपको चुनाव जीतने के लिए बेटी पढ़ाओ और टंकी पर चढ़ाओ, यही नारा लेकर आपको इस बार 2022 का विधानसभा चुनाव लड़ना चाहिए। मेरी तो आपसे यही अपील है।
अ, क्या कहना चाहेंगे, एक लंबा समय हो गया है, सरकार को आपकी मांगे भी पता है, क्योंकि लगातार आप लोग के तरफ से वि- जो विपक्ष है वो भी कहीं ना कहीं समर्थन करता हुआ नजर आ रहा है, तो क्या लग रहा है जानबूझ के अनसुना कर दिया जा रहा है आपकी मांग को?
हो सकता है कहीं ना कहीं, लेकिन हमारे जो प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री योगी जी जो हैं, जब तक वो अपने मुँह से कुछ हम लोगों के लिए इस तरह से नहीं कुछ कहेंगे तब तक हम नहीं मानने वाले हैं। अनवरत रूप से अपना जारी रखेंगे, चाहे हमें किसी कितनी भी प्रताड़ना झेलना पड़े और विवश रह के करेंगे।
क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हम यही कहना चाहते हैं कि हमारे सारे त्यौहार यहाँ बीत गए हैं, दिवाली भी लगभग बीत ही जाएगा, हम लोग दीपावली में ही रहेंगे। अगर योगी जी हम लोगों को दिवाली पे तोहफ़ा दे देते, जैसे हम सोच रहे थे रक्षाबंधन पे शायद हमको मिल जाए, तो ज़्यादा अच्छा रहता। अभी क्या है कि इतने दिनों धरना होने के बाद भी अगर हमारी मांग नहीं सुनी जाएगी तो आगे से फिर कोई आदमी धरना वरना नहीं करेगा, क्योंकि वो जान जाएगा कि इसका कोई मतलब नहीं बनता है, धरना रखो या कुछ भी करो, सरकार सुनेगी नहीं। हम लोग मिलने विलने जाते हैं जनता दरबार में तो हम लोगों का ज्ञापन देख कर ही हमको वापस कर दिया जाता है। ये ठीक नहीं है। ये मान लीजिए कि एक तरह से हमारी बात को दबाया जा रहा है।
जी, तो आप लोग जनता दरबार में जाते हैं तो क्या अभी तक एक बार भी मुख्यमंत्री जी से मुलाकात हुई है?
नहीं, हम जैसे जाते हैं तो हमारा ज्ञापन देख कर ही वो जान लेते हैं कि ये 69000 sikshakBharti वाले हैं, तो कह देते हैं यार जाइए जाइए, आपका जो है अंदर से मना है, आप नहीं मिल सकते हैं।
हम्म। जी, क्या कहना चाहेंगे, दिवाली भी यहीं बीत रही है, घर बार से दूर हैं, कभी उम्मीद भी नहीं रही होगी कि शिक्षक होकर के यहाँ पर धरना देना पड़ेगा एक अच्छे त्यौहार के दिन, तो क्या कहना चाहेंगे?
मैम, आपकी बात बिल्कुल सही है। हम तो ऐसा उम्मीद नहीं किए थे, कम से कम अपने इस योगी जी से तो ऐसा उम्मीद नहीं किए थे, क्योंकि मुझे पता था कि माननीय योगी जी हमेशा योग्यता की बात करते हैं, तो यह पूरा विश्वास था मन में कि हमारे साथ अवश्य न्याय होगा। ये बताइए, आज अयोध्या जी को नौ लाख दियों से जगमगाया जा रहा है। राम राज्य की चारों तरफ चर्चा हो रही है, राम राज्य की ही चर्चा चारों तरफ क्या पूरे देश में चल रही है, लेकिन यहाँ हम अभ्यर्थी अपनी मांगों को लेकर के आज साढ़े चार महीने से बैठे हैं। क्या हम अभ्यर्थी उस राम राज्य के अंग नहीं हैं? क्या हम लोग उस राम राज्य के दायरे में नहीं आते हैं? क्या हमारे साथ न्याय नहीं होना चाहिए? हम अपने माननीय मुख्यमंत्री जी से सिर्फ इतना निवेदन करना चाहते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी, यदि आपको ऐसा लगता है कि हम अभ्यर्थी इस शिक्षक भर्ती के योग्य नहीं हैं, तो कम से कम जिस चैनल पर आकर के, जिस मीडिया के माध्यम से आपने यह कहा था कि मेरे मुझे एक लाख सैंतीस हज़ार पद भरने हैं और मेरे पास योग्य अभ्यर्थी नहीं हैं, कम से कम उसी मीडिया के माध्यम से आप एक बार आकर के यह कह दें कि मेरे पास पद हैं लेकिन हम आपको दे नहीं सकते हैं, तो निसंदेह हम लोग अपने अपने घरों को चले जाते और इतना समय हमारा बर्बाद नहीं होता। अगर ये हमारा समय बर्बाद हो रहा है तो कहीं ना कहीं से सरकार की निरंकुशता है और ये हमारे आंदोलन को दबाने की एक सोची समझी रणनीति हो सकती है। लेकिन फिर भी हम उनसे उम्मीद करते हैं, माननीय मुख्यमंत्री से हम फिर से उम्मीद करते हैं कि वह अवश्य हमारे मामले में निर्णय करेंगे, हम लोगों के साथ अवश्य न्याय होगा। लेकिन अगर इस दीपावली से पहले अगर यह न्याय हो जाता तो हम लोगों की खुशी दोगुनी हो जाती, हम लोग पुनः एक बार अपने अपने कार्यों में लग जाते। लेकिन ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे हमारी सुधि किसी को है ही नहीं है। मैं फिर से एक बार निवेदन कर रहा हूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी कृपया हमारे मामले को संज्ञान लें और आपकी कृपा से हम सभी अपने अपने घरों को दिवाली अवश्य मनाने जाएं, यह मेरी आपसे प्रार्थना है, कृपया स्वीकार करें।
तो जैसा कि आपने देखा, जो अभ्यर्थी हैं वो अभी भी एससीईआरटी कार्यालय के पास मौजूद हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और इनका कहना यही है कि जब तक इनकी मांगें पूरी नहीं हो जाती हैं ये तब तक यहाँ पर बने रहेंगे और धरना जारी रखेंगे। इसके साथ ही आज Dhanteras है, दिवाली की शुरुआत भी हो चुकी है। इन लोगों का कहना ये भी है कि अभी दिवाली में एक दिन और बचा हुआ है और इनको ये उम्मीद है, ये उम्मीद करते हैं मुख्यमंत्री YogiAdityanath से कि इनकी मांगें पूरी कर दी जाएँ तो ये लोग भी अपने घर जाकर दिवाली मना सकेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। कैमरा पर्सन अभय के साथ मैं शिवांगी, JMD Khabar, लखनऊ।